अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। तो ये इवनिंग का टाइम है और मैं आप लोगों के साथ स्टार्ट कर रही हूँ ये इवनिंग के टाइम से। तो मैंने जो है वो सफाई वगैरह कर ली थी घर की, जैसे हम सब रोज़ कर लेते हैं। तो मैंने सोचा अभी मैं अपने लिए एक कप चाय बना लेती हूँ। तो आइए आप भी पीजिए। ये तकरीबन साढ़े ग्यारह बारह बजे का टाइम है। तो मैंने सोचा मैं अपने लिए चाय बना लेती हूँ। चाय तो हम सुबह में रोज़ ही पीते हैं, लेकिन जल्दबाजी में जो है ना चाय पीने का मज़ा नहीं आता है। तो मैंने सोचा मैं अभी जो है फुर्सत से चाय भी पी लेती हूँ। उसके बाद मैंने जो है अपने कपड़े प्रेस किए थे, क्योंकि बच्चों के स्कूल से भी लाना था और मुझे जो है अपनी nand की तरफ जाना था। तो मैंने सोचा साथ साथ ये भी काम कर लेती हूँ। तो मैंने कपड़े इस्त्री किए। उसके बाद जो है टाइम हो गया था नमाज़ का, क्योंकि बच्चों में भी कुछ टाइम था। तो मैंने सोचा मैं पहले नमाज़ पढ़ लेती हूँ, उसके बाद जाती हूँ बच्चों को लेने स्कूल से। तो बच्चों को ले आए थे और अभी हम लोग निकल गए थे अपनी nand की तरफ। तो ये हम उनके घर पहुँच गए हैं और उसके बाद हम लोग अपने जो है रिश्तेदारों की तरफ गए थे। कुछ आ, उनके यहाँ से चक्कर लगाना था, वहीं से होके आए। तो फिर मेरी nand जो है वो खाने की तैयारी पकड़ ली। तो ये प्याज आपके सामने ब्राउन कर लिए थे, वो बना रही थी चने का पुलाव। तो अदरक लहसुन का पेस्ट बना लिया था। ये टमाटर उसने निकाले, तो कह रही थी भाभी मैंने जो है वो फ्रीज़ करके रख दिए थे, तो अब उनको जो है ये गर्म पानी में ऐड कर रही है ताकि ये थोड़े गर्म हो जाएंगे तो इनका छिलका आसानी से उतर जाएगा। माशाल्लाह देख के हमें भी अच्छा लगा। तो बस ये अभी वो निकाल रही थी, कहती मैं जो है ना टमाटर ज़्यादा यूज़ करती हूँ पुलाव में, लेकिन ये बहुत अच्छा पुलाव बना लेती है माशाल्लाह। तो ये बस गर्म हो चुके थे और उनको निकालने के बाद जो है आ, इनकी ये इस तरह से छिलके उतारी है। बस ये यहाँ से पकड़ रही है तो इसके छिलके आराम से उतर रहे हैं। तो देखें माशाल्लाह इजी से ये सब हो गया। तो उसके बाद जो है ये जो है मशीन में गर्म कर रही है। उसके बाद इसका मिक्सचर तैयार करके ये इसने जो है प्याज को ब्राउन कर दिया था। प्याज इसने कुछ ज़्यादा ब्राउन किए ताकि पुलाव का जो कलर है ना ये बहुत खूबसूरत आता है। तो ये जो प्योरी इसने बना के रखी थी वो इसके अंदर ऐड कर दी। उसके बाद जो है अदरक लहसुन का पेस्ट जो बना के रखा था वो भी इसके अंदर ऐड कर दिया। हम लोग जो है वो बच्चों को स्कूल से लाने के बाद मैंने जो है बच्चों के लिए थोड़ी सी मैक्रोनी वगैरह बना दी, तो वो बच्चों ने वो खा ली। और फिर जल्दी जल्दी से काम किया घर का थोड़ा बहुत, तो फिर उसके बाद जो है हम लोग निकल गए थे। तो इसने अभी चने भी ऐड कर दिए हैं। तो बस आ, पहले तो मैं आपको बताती चलूँ कि मेरी आवाज़ के पीछे आपको आवाज़ आ रही होगी। मैं बहुत कोशिश करती हूँ लेकिन एक के पीछे एक ऐसी आवाज़ें आती रहती हैं, तो अब आप इनको इग्नोर कीजिएगा। उसके बाद जो है ये पैकेट डालने लगी है शान का, तो पता नहीं बिरयानी पैकेट है या पुलाव पैकेट है ये पता नहीं है। आ, तो वो उसने ऐड कर दिया। और उसके बाद जो है अब ये लाल मिर्च ऐड करने जा रही है। तो कह रही है कि भाभी ये गांव से आए हैं और माशाल्लाह इनका कलर बहुत अच्छा है। कहती है अगर हम ये सालन वगैरह में बनाते हैं तो सालन का कलर बहुत खूबसूरत आता है। माशाल्लाह गांव की चीज़ों का तो क्या ही कहना है, जितना भी कहें कम है। हर चीज़ फ़्रेश होती है तो बहुत अच्छी होती है।
तो बस बच्चे भी बोर हो गए थे घर में और वीकेंड पे हम लोग गए नहीं थे। वीकेंड में वैसे ही बहुत काम आ जाते हैं, कपड़े धोना और बच्चों को जो है वो नींद ज़्यादा करनी होती है, तो बस फिर टाइम नहीं मिलता है कि वीकेंड पे कहीं जाएं। तो हम लोग नहीं जा पाए थे। तो आज मैंने सोचा चलते हैं, मौसम भी अच्छा था, कराची में बारिश भी थी, हमारी तरफ तो नहीं हुई थी लेकिन आस पास के इलाकों में हो गई थी बारिश। तो मैंने सोचा चलते हैं, मौसम बहुत प्यारा लग रहा है। तो हम लोग यहाँ से चक्कर लगा के आए थे, मूड भी अच्छा हो गया था सबका। तो ये जो चावल आए हुए हैं ना, ये हमारे गांव के चावल हैं और बहुत अच्छे चावल बनते हैं। इनकी खुशबू इतनी अच्छी होती है, अगर आप पकाएं ना तो आपके इर्द गिर्द मोहल्ले में भी अच्छी सी खुशबू फैल जाती है इस चावलों की। तो बस इनको मैं अभी धोने लगी थी। तो तो बस मिल बैठ के काम करने से मज़ा भी बहुत आता है और टाइम भी अच्छा गुजर जाता है। तो बस अब इसमें जो है ये ग्रीन चिल्ली जैसे मिर्च, हरी मिर्च ऐड करने जा रही है। तो बस इसके बाद इसने पानी ऐड करना था। दो कप जो है वो दो गिलास थे चावलों के, तो इसने चार गिलास पानी के ऐड कर दिए थे। तो माशाल्लाह ज़बरदस्त हमारा पुलाव रेडी होने वाला है। ये रात का खाना बन रहा था क्योंकि हमें आते आते चार बज गए थे। तो हम लोगों ने आते ही शाम की चाय पी और साथ में कुछ स्नैक्स ले लिए थे। तो उसके बाद हम लोग कहीं घूमने गए हुए थे, वहाँ से आए तो फिर हम लोगों ने रात के खाने की तैयारी शुरू कर दी। साथ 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 में उन्होंने मेरे साथ कुछ शॉपिंग भी शेयर की थी, काफ़ी अच्छी की थी उन्होंने, जो उनके करीबी लगने वाली पीर बाज़ार से उन्होंने शॉपिंग की थी। माशाल्लाह बहुत अच्छी शॉपिंग की थी, लेकिन मैं माज़रत चाहती हूँ कि आप लोगों के साथ मैंने शेयर नहीं की। मैंने उन्हें कहा था कि नेक्स्ट टाइम अगर आप लोग जाओ तो मुझे ज़रूर बताना, तो मैं भी आप लोगों के साथ चलूँगी। तो आप लोगों के साथ चलूँगी भी और ज़रूर आप लोगों को भी दिखाऊँगी, तो आप लोगों के लिए भी आसानी हो जाएगी। कहीं ना कहीं मुझे देखने वाला वहाँ का रहने वाला भी होगा तो उसके लिए काफ़ी आसानी हो जाएगी। तो काफ़ी अच्छी चीज़ें मिल गई थी उनको, मुझे तो लगता है कि काफ़ी सस्ती चीज़ें हो गई थी। चीज़ें जितनी भी सस्ती हो गई हैं लेकिन महंगाई इतनी हो गई है कि बता नहीं सकते। चीज़ें बहुत सस्ती हो गई हैं, देखा जाए तो काफ़ी चीज़ें सस्ती हैं, लेकिन इतनी महंगाई है कि कोई सस्ती चीज़ होने के बावजूद भी हम लोग नहीं ले पा रहे हैं। लेकिन खैर अल्लाह बेहतर करेगा। तो इसने जो है चाइनीज़ सॉल्ट ऐड किया था, जो मैंने अभी आप लोगों ने देखा होगा, तो ये उसमें ऐड कर दी, तो उससे जो है ना पुलाव का जायका काफ़ी अच्छा आ जाता है। तो बस उसने चावल ऐड कर दिए, पानी इसने कम ही रखा था। तो ये मैं जो है रायते के लिए धनिया साफ़ कर रही थी, हरा धनिया और पुदीना। तो बस ये रायते का मसाला तैयार करने जा रही थी। साथ में इसके ऊपर हमने हरा धनिया जो है वो गार्निश कर दिया। फिर इसको हम जो है दम पे लगा देंगे। बस अब चावलों को हम दम पे लगा देंगे और इसके ऊपर जो है हमने कोई वज़नी चीज़ भी रखनी है, तो वज़नी चीज़ तो हमें यहाँ मिली नहीं कोई, तो हम लोगों ने जो है यहाँ पे पानी की देगची भर के ना वो इसके ऊपर रख दिया ताकि जो है इसका दम भी अच्छा आएगा तो चावल और भी अच्छे बनेंगे।
चले जी, अब हम लोगों ने चावलों को लगा दिया दम पे और अब मैं और मेरी nand चले थे रायते का मसाला तैयार करने। तो ये हरी चटनी तैयार करी है साथ में, इसने जो है हरा धनिया और पुदीना जो है वो डाल के, दो चम्मच दही डाल के जो अब इस चटनी तैयार कर देगी। तो बस ये डालने के बाद और साथ में मैं जो है खीरा साफ़ करके वो काटने लगी थी रायते के लिए। तो बस ये सब अब तैयार होने वाला है और अब मैं आप लोगों को आगे दिखाती हूँ। हमारे गांव से टमाटर आए हुए हैं। जैसे आप लोगों को पता है कि टमाटर का रेट आजकल बहुत महंगा चल रहा है और पहले काफ़ी सस्ता हो गया था, तो अब जो है अचानक से उसका रेट बढ़ गया है। लेकिन हमारे गांव में होते हैं तो आना जाना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन जो है आ जाते हैं तो फिर बहुत आसानी। तो मैं भी ले जाऊंगी अपने घर टमाटर, मेरे लिए भी आसानी हो जाएगी। तो बस अब हमारा रायता जो है वो बन के तैयार हो गया है। चावल भी हमारे दम पे थे तो वो भी अच्छे खासे दम खा गए। तो बस अब हम उनको देखते हैं, चावलों को भी और आप लोगों को भी दिखाते हैं। तो बस ये था हमारा आज का व्लॉग, उम्मीद करते हैं पसंद आएगा। मैंने पहले भी आप लोगों के साथ शेयर किया था, हम लोग गए थे, तो आज भी मैंने पूरी कोशिश की कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं। तो बस अब हमारे चावल बनके बिल्कुल ही तैयार हैं। मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि ये चावल जो है हमारे गांव से आए हैं और माशाल्लाह बहुत अच्छे चावल बनते हैं ये। तो ये सिंपल सी रेसिपी है और तो बस खाना हमारा तैयार है। तो आइए अब मिल बैठ के खाना खाते हैं और मुझे दीजिए इजाज़त। ये था मेरा आज का व्लॉग और उम्मीद करती हूँ पसंद आएगा। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मुझे दीजिए इजाज़त, दुआओं में याद रखिएगा। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।